बच्चों, आपने अभी तक वैदिक गणित की मदद से गुणा करना सीखा है। कुछ अभ्यास आपने किए हैं जिसमें आपने बीजी संख्याओं का भी गुणा किया और अंक संख्याओं का भी गुणा किया। अब हम वैदिक विधियों की मदद से भाग देने पर विचार करेंगे। अब देखेंगे ये हमारी समस्या को, हमारे सवाल को बहुत आसान और बहुत छोटा कर देता है। हमें एक बार बड़े गौर से इसको देखना और समझना है कि हम करते क्या हैं। इसको समझने के लिए हम एक उदाहरण पर बात करेंगे। हमारे सामने उदाहरण 33 है और यहाँ पर जो संख्याएँ हमें दी हुई हैं भाज्य और भाजक के रूप में, वो आपके सामने है। हमें दिया हुआ है सात एक्स वर्ग ऋण पाँच एक्स धन तीन, जिसमें हमें एक्स धन एक का भाग करना है। तो आप जानते हैं कि ये भाज्य है हमारा सात एक्स वर्ग ऋण पाँच एक्स धन तीन और भाजक हमारा एक्स धन एक है। ये आपके एक्स धन एक है। तो वैदिक गणित से भाग देने की जो व्यवस्था है उसमें हम शुरू में कुछ ऐसे उपाय करते हैं जिससे हमारा भाजक छोटा हो जाए और भाज्य भी छोटा हो जाए। तो यहाँ पर x धन एक, इसमें हम इस चर राशि के अतिरिक्त जो संख्या दी हुई है इसे विचलन कहते हैं। इसे हम लिखें विचलन धन एक है और इसी विचलन को हम उसके परावर्त में बदलते हैं। तो इसका जो परावर्त्य होता है वो हम देखें ये क्या होता है। परावर्त ये इसका ऋणात्मक स्वरूप होता है। जैसे धन एक विचलन है तो यदि हम इसमें ऋण एक का गुणा करें तो जो हमें मिलेगा वो हमारा परावर्त होगा और यही परावर्त ही हमारा नया भाजक होगा या संशोधित भाजक होगा। संशोधित भाजक। अब देखिए हमारा भाजक शुरू में एक धन एक था जो बाद में बदलकर ऋण एक हो गया और संख्यात्मक रूप में आ गया। अब ये जो चीज़ हमें मिली उसे हम यहाँ पर लिख लें भाजक के रूप में, हमारा भाजक ऋण एक है। और जब हम भाज्य के बारे में विचार करेंगे तो यहाँ पर भी हम जितनी चर राशियाँ हैं उनकी हर एक घात को छोड़ देते हैं और केवल इनके गुणांकों को लिखते हैं। अब देखिए हमारा सवाल कितना आसान हो गया और गुणांकों को हम उनके चिन्हों के साथ लिखेंगे। जैसे यहाँ पर सात है जो धनात्मक है तो यहाँ पर हम लिखें धन सात। यहाँ देखिए यहाँ पर जो गुणांक है वो ऋण पाँच है और यहाँ पर एक स्वतंत्र संख्या है जहाँ पर एक की घात शून्य है, तो इसे भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं। तो ये हमने दो परिवर्तन किए, एक तो हमने भाज, भाजक में परिवर्तन किया, हमारा भाजक एक्स धन एक था, उसमें हमने विचलन देखा धन एक और उसका परावर्त लिया ऋण एक, यही परावर्त जो है वो हमारा संशोधित भाजक, भाजक हुआ, इसे हमने यहाँ लिखा। और भाज्य में से हमने केवल जो गुणांक थे चरों के उनको उनको यहाँ पर लिखा उनके चिन्हों के साथ। अब एक काम हमें और यहाँ करना होता है कि इस पूरे भाज्य संख्याओं में यहाँ जितने पद होते हैं उतने पदों को आखिरी में छोड़ना पड़ता है। ये है शेष फल से संबंधित होता है। तो हमने आखिरी वाले स्तंभ में जो लिखा हुआ था तीन, धन तीन, उसे शेष फल के रूप में छोड़ दिया। अब हम भाग देने की प्रक्रिया शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमें मिलती है, हमारा जो उत्तर आएगा, जो हमारा भागफल आएगा, जिसे हम यहाँ लिखेंगे, तो भागफल के रूप में जो चीज़ लिखी जाएगी वो सबसे पहले हमारे सामने यहाँ लिखी हुई रहती है। तो यहाँ जो संख्या हमें मिल रही है वो हमारे भागफल का पहला हिस्सा होता है, तो उसे हम जैसा है वैसा लिख लेते हैं। तो हमारे भागफल का जो पहला हिस्सा है वो धन सात के रूप में हमें प्राप्त हुआ, उसे हमने यहाँ पर लिख लिया। अब आगे बढ़ने के लिए हम क्या करते हैं, इसका उपयोग करते हैं। जो हमें धन सात मिला हुआ है उसका इस नए भाजक के साथ गुणा करते हैं। तो हम धन सात में ऋण एक का गुणा करेंगे और हमें मिलेगा ऋण सात। ये जो ऋण सात मिल रहा है उसे हम अगले वाले भाज्य के नीचे लिखते हैं, ये हमारा परिणाम होता है। अब हमारे पास दो संख्याएं हैं, ऋण पाँच पहले से मौजूद था और ऋण सात हमें यहाँ पर मिला। इनका योग हम लिखेंगे तो हमको मिलेगा वो ऋण बारह के रूप में। ये ऋण बारह जो हमें प्राप्त हुआ ये फिर आगे वाले संख्या के लिए भाजक का काम करेगा इनके साथ मिलकर। तो जैसा हमने पहली बार धन सात का यहाँ पर गुणा करके उसे यहाँ लिखा था, ठीक वैसे ही अब इस ऋण बारह का गुणा हम इस ऋण एक के साथ करेंगे और जो परिणाम प्राप्त होगा उसे हम तीसरे वाले कॉलम में लिखेंगे। तो अब देखिए, ऋण बारह और ऋण एक का गुणा करने पर आपको धन बारह मिलता है। धन बारह को आप यहाँ लिखिए और धन तीन पहले से मौजूद था, उनके साथ मिलाइए दोनों को, तो हमें मिलेगा यहाँ पर धन पंद्रह। ये शेषफल है। भाग देने की प्रक्रिया के बाद जो हमें मिलेगा वो आपको यहाँ पर उपलब्ध हो रहा है, जो धन पंद्रह के बराबर है और यही हमारा शेषफल है। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो संख्या मिली हुई है धन सात ऋण बारह, तो ये वास्तव में धन सात ऋण बारह तो है, लेकिन इनके साथ हमें जो चर राशियां हैं उनको भी शामिल करना होगा, क्योंकि यहाँ पर चर राशियों को हमने छोड़ दिया था। तो आप अब बताइए कि यहाँ पर क्या कौन सी चर राशि होनी चाहिए। आप देख रहे हैं कि जो भाज्य है वहाँ पर x की घात दो है और भाजक में भी x की घात एक है। जाहिर है कि जो हमें परिणाम मिलेंगे वहाँ पर x की घात यहाँ जितनी हो उससे एक कम हो जाएगी। तो हम वहाँ से लिखना शुरू करेंगे तो हम धन सात के साथ एक चर लिखेंगे, धन सात, और इससे एक घात कम करके हम यहाँ लिखेंगे तो हमें धन सात एक्स मिलेगा। और फिर यहाँ पर ऋण बारह लिखेंगे, क्योंकि यहाँ यदि हम एक्स की घात शून्य लिखें तो एक ही मिलेगा, इसलिए हम इसे लिखेंगे धन सात ऋण बारह। तो ये जो परिणाम प्राप्त हुआ ये हमारा भागफल है और यहाँ जो हमें प्राप्त हो रहा है धन पंद्रह वो शेषफल है। तो आपका परिणाम हुआ धन सात ऋण बारह भागफल के रूप में और धन पंद्रह शेषफल के रूप में। तो आप देख रहे हैं वैदिक गणित की मदद से आपने कितनी आसानी से इसे भाग के रूप में परिणित कर लिया। केवल कुछ पद हैं जिसका आपको ध्यान रखना होगा और कुछ नए सवालों पे आप अभ्यास करेंगे तो ये बहुत आसानी से इसे कर पाएंगे।